आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV. इस वक्त हम विशेष संवाद कर रहे हैं क्योंकि दुनिया अगली सदी की ओर जा रही है। जापान, जर्मनी, रशिया, अमेरिका जैसे देश आगे बढ़ रहे हैं, यहाँ तक कि बांग्लादेश भी आगे बढ़ रहा है क्योंकि वे सभी विज्ञाननिष्ठ है और तर्कनिष्ठ है। विज्ञान की कसौटी पर खरा उतरेगा वो ही आगे जाएगा। और इसी विचारधारा पर काम करने वाले Arvind Sontakke जी, जो IRS है, अधिकारी है, मगर उनका पूरा जीवन तर्कशीलता और विज्ञानवाद का प्रचार प्रसार करने के लिए लगा है और 22 प्रतिज्ञा अभियान के तहत वे इसका प्रचार और प्रसार करते हैं। साथ ही ये भी समझाते हैं कि बौद्ध धम्म जो तथागत ने दिया है वह कैसे विज्ञानवादी है और जनमानस के यानी आम आदमी के कितने फायदे का है। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत अभिनंदन भी कि आप इस तरह से 22 प्रतिज्ञा अभियान को चलाते हैं जिसमें पूरे देश से आपको बहुत अच्छा रिस्पांस है और ज़्यादातर महिलाएं जो है, देखा जाए तो इस तरह की जो एक्टिविटीज़ होती है जो विज्ञान के साथ जोड़ी जाती है या पुरानी जो ट्रेडिशन है उसको तोड़ने वाली, क्योंकि ज़्यादातर भारतीय महिलाओं को ये सोचा जाता है कि वो ट्रेडिशनल होती है, भाविक होती है, और तो आपके साथ महिला भी जुड़ी है, इसका भी बहुत अभिनंदन।
ट्रेडिशनल।
दर्शक ये जानना चाहेगी कि 22 प्रतिज्ञा बाबा साहब ने 1956 को दी, तब उन्होंने सारी 22 प्रतिज्ञाओं में जो भी उन्होंने 22 जो सिद्धांत दिए हैं कि इसको मानूंगा, इसको नहीं मानूंगा, इसको आप अभियान के तहत लाए हैं, तो ये क्या ज़रूरत पड़ी कि 22 प्रतिज्ञा जो 1956 को बाबा साहब ने दी उसका एक पूरा अभियान चलाया जाए?
धन्यवाद सभी दर्शकों को मेरी तरफ से जय भीम, नमो बुद्धाय, जय विज्ञान, जय विज्ञान। आपका प्रश्न महत्व का है कि डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर ने 14 अक्टूबर 1956 को दीक्षा भूमि नागपुर में जाति रोग वाले धर्म का त्याग और बुद्ध धर्म यानी विज्ञानवादी, करुणामयी और मानवतावादी धर्म में प्रवेश, इस वक्त 22 प्रतिज्ञा क्यों दी है और उसको अभियान का रूप देने की आवश्यकता क्यों पड़ी है, तो आपका मैं आभार व्यक्त करता हूँ। ये प्रश्न महत्व का है क्योंकि बाबा साहब आम्बेडकर ने जाति रोग वाले धर्म का त्याग करते वक्त एक स्पष्ट रेखा रख दी कि भाई आपको बुद्ध धर्म में अब ये पुराना अविज्ञान और जाति रोग और अंधविश्वास नहीं चलेगा, अभी आपको बुद्ध धर्म का ही विज्ञान चलेगा, उसी की समता चलेंगी, समानता चलेगी, न्याय और करुणा चलेगा। इसमें रेशा बांधने के लिए उन्होंने जब पुराने धर्म का यानी जाति रोग वाले धर्म का त्याग करते हुए इन्होंने ये 22 प्रतिज्ञा दी है।
और ये 22 प्रतिज्ञा बाबा साहब आम्बेडकर खुद बोली है। अब इसको अभियान का रूप मैंने नांदेड़ में दिया। नांदेड़ में मुझे लोग बुलाते थे कि भैया आप बुद्ध धर्म पर भाषण करो, प्रवचन करो। तो मैंने वहाँ एक बार बोला जय भीम बोलो दारू छोड़ो। अब जैसे मैंने जय भीम बोलो दारू छोड़ो तो दारू लेने वाले सब पहचाने लग गए। ये कार्यकर्ता, नेता, अभिनेता सब बेचारे थोड़ी बहुत लेते थे। अब जैसे उनको मालूम पड़ा इनकम टैक्स का साहब है और जय भीम बोलो दारू छोड़ो बोलता है, फिर ऐसे करते बाईस प्रतिज्ञा। फिर मैंने कहा कि शादी की पत्रिका पर बाईस प्रतिज्ञा छापो, तो लोगों ने कहा कि ये तो हो ही नहीं सकता, हम तो फोटो छापते हैं, हम विचार क्यों छापेंगे, बाबा साहब की दवाई है लेकिन छापने में डर है। तो बोला भाई छापो। तो वहाँ लोग जुड़ते गए और नांदेड़ से बाईस प्रतिज्ञा अभियान, जिसे मैंने नाम दिया बाईस प्रतिज्ञा अभियान, विज्ञान और सत्य का दर्शन देने का अभियान, उसको अभियान रूप ये देने की आवश्यकता जो क्यों पड़ी आपने कहा, इसका उत्तर ये है कि संपूर्ण समाज, हर घर में विज्ञान होना चाहिए।
हम्म।
मैं विचार कैसे, how to think, ये समझना चाहिए, उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, और पूरे पुराने जो रीति रिवाज है, प्रथा है, इसका भी ऑपरेशन होना चाहिए ना। वो तो डेड हो गया, जो डेड हो जाता है उसका पोस्टमार्टम होता है, जो जिंदा होता है उसका ऑपरेशन होता है।
हम्म। ऑपरेशन होता है।
अगर जो प्रथा है और संस्कार और संस्कृति जिंदा है उसका तो ऑपरेशन करना पड़ेगा। ये ऑपरेशन करने के लिए मुझे लगा 22 प्रतिज्ञा अभियान के रूप में हमें पूरे भारत में चलना चाहिए, और वहां से शुरू किया मैंने।
हम्म, हम्म, हम्म।
और जैसे लोग जुड़ते गए, मुझे अभी सभी की याद, नाम भी याद नहीं, फिर नांदेड़ से फिर परभनी, परभनी भीमराव हत्तीम्बे, हत्तीम्बेरी जी जुड़े, फिर मैं औरंगाबाद हूँ, फिर हजारों लोग वहाँ जुड़े, फिर वहाँ से मैं दूसरी जगह वहाँ लोग जुड़े। सभी को लगता है कि दवाई किसकी है भाई, मेरी तो ही नहीं, मैं तो कंपाउंडर हूँ, ये तो बाबा साहब आम्बेडकर की दवाई है। अगर इस देश के जाति रोगों को खत्म करना है तो बाबा साहब आम्बेडकर ने जो दवाई दी उसका नाम है बाईस प्रतिज्ञा अभियान। वो दवाई को लेके जब चला मैं तो हर जगह मुझे लोगों ने साथ भी दिया, सहयोग भी दिया, सहभाग भी दिया और उसे स्वीकारा। और उसमें महिलाएं जो है वह बहुत अग्रसर रही है। अगर देश में अगर धम्म की क्रांति अगर होने की है तो हम लोगों से होंगी या न होंगी मालूम नहीं, लेकिन मेरी जो बहनें हैं, आपकी जो बहनें हैं, ये बहन इस देश में धम्म की क्रांति करेंगी, इसका मुझे पूरा विश्वास है। इसीलिए 22 प्रतिज्ञा अभियान में आपको हजारों महिला सामने दिखती है।
एक अलग तबका भी है जो जिसने 1956 के बाद बौद्ध धर्म की दीक्षा भी ली, जिनके पूर्वजों ने पंचशील के साथ 22 प्रतिज्ञाओं को भी बाबा साहब के हाथों से संपादित किया। मगर कुछ लोग अभी कहते हैं कि वक्त बदल गया है, अब इन 22 प्रतिज्ञाओं की क्या ज़रूरत है, अब 22 प्रतिज्ञाओं का नाम भी ना ले या उसको कोट ना करे तो भी कुछ फर्क नहीं पड़ता। आपको क्या लगता है कि ऐसी विचारधारा वाले लोगों को क्या कहना चाहिए?
ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट। अभी मैंने सम्राट में एक भंते जी ने लेख लिखा था, बाईस प्रतिज्ञा अभियान का प्रचार करने की आवश्यकता नहीं, बंद करो।
हम्म। हम्म।
अब जब से मैंने शुरू किया तब से ही ये विचार हर जगह मुझे मिला। अभी गुजरात में था, लोग कहने थे आप बाबा साहब बताइए ना, आप बुद्ध बताइए ना, आप बाईस प्रतिज्ञा क्यों बता रहे? भाई बाईस प्रतिज्ञा का मूल उद्देश्य था कि जाति रोग वाले धर्म का त्याग, जाति रोग वाले संस्कृति का त्याग, जाति रोग वाले प्रथाओं का त्याग। अब ये अगर करना है तो बाईस प्रतिज्ञा ये मूल है। भाई एनिलेशन ऑफ कास्ट में बाबा साहब ने लिखा है कि जिस धर्म में और धर्म की किताबें और धर्म के पुजारी, धर्म में धर्म की किताबें, धर्म के पुजारी, अगर तीनों चीजें अगर जाति को प्रोत्साहन देते हैं, वो धर्म खत्म हो गया तो चलेगा, लेकिन जाति व्यवस्था खत्म होनी चाहिए। तो मुझे लगता है इस देश में अगर जाति की व्यवस्था खत्म करने के जो जो जाति रोग के पेशेंट है, जो जो व्यक्ति, समूह, परिवार जाति रोग का पेशेंट है, उसको बाबा साहब की जो दवाई है उस जाति रोग से, जाति रोग वाले धर्म से मुक्त करने की ताकत, एंटीबायोटिक जो दवाई है वो है बाईस प्रतिज्ञा।
ये कहा जाता है कि बाबा साहब ने जब धम्म दीक्षा दी तो वहाँ से ही आह्वान किया कि हर आदमी हर आदमी को धम्म दीक्षा दे सकता है, इसके लिए चीवर धारण करने की ज़रूरत नहीं। जिसने भी धम्म की दीक्षा ली, धम्म को समझा, वो अपने भाई को, अपने मित्र को धम्म दीक्षा दे सकता है। तो आपको क्या लगता है, और आप बार-बार अपने पर्चों में, अपने भाषणों में इस बात को लेकर चलते हैं कि दरेक इंसान ने, हर इंसान ने हर इंसान को धम्म दीक्षा देने का अधिकार है। क्या किसी किताब में ऐसा है कि हर आदमी ने धम्म दीक्षा देना चाहिए, या बाबा साहब ने कहा इसलिए आप उसको कोट करते हैं?
नहीं, ये विषय और ये प्रश्न मूलभूत भी है और महत्व का भी है, ऐतिहासिक भी है, क्योंकि बाबा साहब का जो मराठी में भाषण था पंद्रह अक्टूबर को हुआ, वहाँ करीबन डेढ़ घंटा चला, उसका खत्म हो गया। दरेकाने दरेकाला दीक्षा द्यावी, दरेक बौद्ध माणसाला, दरेक बौद्ध माणसाला दीक्षा देण्याचा अधिकार आहे असे मी जाहीर करतो। It is a proclamation declared by honourable Babasaheb Ambedkar to give right to each Buddhist person, not Buddhist man और बुद्धिस्ट वुमन, ईच बुद्धिस्ट पर्सन, यानी हर बुद्धिस्ट बनते को नहीं है, बौद्ध व्यक्ति को है। तो ये जो अधिकार दिया मुझे लगता है बहुत महत्व का है, क्योंकि हर धर्म एक पुरुष सत्ताक है और इसमें बाबा साहब ने मनुष्य सत्ताक बना दिया। धम्म की दीक्षा देने के तो भंते जी हजार लोगों को बौद्ध धम्म समझाएंगे, उनको दीक्षा देंगे। मेरी महिलाएं बहनें हैं वो दो लोगों को तैयार करेंगे, वो उसको दीक्षा दे सकती है। अगर मैं अगर लोगों को बौद्ध धर्म की अच्छा है समझा सकता हूँ, मैं दीक्षा दे सकता हूँ। यानी बाबा साहब ने जो एक मोनोपोली थी, जो ब्राह्मणी का सोशल ऑर्डर में रिलीजियसली कोई हेड पर बैठा है, वो कंसेप्ट को खत्म कर दिया कि भी अगर दीक्षा देने के तो भंते जी भी दे सकता है, वो जो बौद्ध बहन है वह भी दे सकती है, और जो बौद्ध भाई है वह भी दे सकता है। ये देने के कारण डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर, डिसेंट्रलाइजेशन हो गया।
और मुझे लगता है अगर उस वक्त ये बात अगर लोगों को समझ में आती, अगर उस वक्त समझो पचास लाख लोग बौद्ध धर्म में आ गए, जो विज्ञानवादी वगैरह बन गए, मानवतावादी, अगर ये बात उस वक्त समझ में आती है और हर आदमी ने अगर पांच लोगों को भी बुद्ध का तत्व ज्ञान समझाया होता, तो आज मिनिमम सिक्सटी परसेंट देश में जाति रोग वाले धर्म का त्याग हो गया रहता और बुद्ध धर्म का स्वीकार हो गया रहता। ये जो प्रश्न है कि दरेका ने दरेकाला दीक्षा दे, हाँ मूलभूत प्रश्न है और इससे कई लोग दुखी हो जाते हैं। अरे बोले आप, मैंने जब पहला कार्यक्रम लिया 2008 में कि बौद्ध महिला दीक्षा देना भारत बौद्ध में करना, अरे बहन क्यों नहीं दीक्षा दे सकती? क्योंकि बहन जो है स्त्री को है हर धर्म में नीचा, कहीं बुरखा पहनाया गया, कहीं मंदिर के बाहर रखा गया, कहीं उसको घर में जलाकर मारा गया। हर धर्म में स्त्री को जलील किया गया, हर धर्म में किया गया। मुझे लगता बाबा साहब ने ये सबसे बड़ी कमी जो थी बौद्ध धर्म में भी, वो स्त्री को भाई तुम भी भंते के बराबर हो गए, तुम भी पुरुष के बराबर हो गए और तुम सबके बराबर हो गए। तो मुझे लगता है कि दरेका ने दरेकाला दीक्षा दे, यानी हर बौद्ध व्यक्ति को दीक्षा देने का, व्यक्ति में कौन, भंते जी आ गए, पुरुष आ गया और बौद्ध महिला आ गए। तो मुझे लगता है एक समानता की क्रांति की शुरू, क्योंकि धर्म का जब या धर्म का प्रचार होगा और स्त्री को कोई अधिकार नहीं, फिर बौद्ध धर्म नहीं। और बाबा साहब ने वो सभी को अधिकार देने का तीनों धर्म गुरु को भी दिया, बौद्ध पुरुष को भी दिया और बौद्ध स्त्री को दिया। तो मुझे लगता है एक समानता की क्रांति, ये दरेका ने दरेकाला बौद्ध धर्म दीक्षा, इससे एक समानता की क्रांति का अगर धर्म का प्र, प्र, अगर प्रचार करना है या उसको लोगों को अच्छा या समझाने के ये अधिकार अधिकार बोलता है। जैसे बाबा साहब आम्बेडकर ने हमें वोटिंग का अधिकार दिया, हमें तो मोर्चा नहीं निकालना पड़ा। तो मुझे लगता है ढाई हजार साल में कि एक कमी सी रह गई थी थोड़ी सी कि बौद्ध धर्म की दीक्षा सिर्फ कुछ ही लोग दे सकते, मैं उनको कुछ नहीं बोलूंगा, वो दुखी हो गए बेचारे, वो कुछ उन्होंने कहा नहीं अब बौद्ध धर्म की दीक्षा देंगे तो ये अधिकार सभी को, जो जो बौद्ध है वह बौद्ध धर्म की दीक्षा दे सकता है।
बिल्कुल। अ, आपने एक कार्टून खड़ा किया है, एक कैरेक्टर खड़ा किया है, अ, जो कैदी जैसा दिखता है, कैदियों के कपड़े पहन के है, उसके हाथ ऐसे बंधे हुए हैं। वो क्या कार्टून है और उसका एक उत्सव होता है हर साल कि आप देश भर के लोगों को आह्वान करते हैं कि इस तरह के जो कार्टून है या इसकी प्रेत यात्रा निकलती है और उसको जलाते हैं। ये पूरा आयोजन क्या है और मुख्यतः कार्टून क्या है?
कार्टून तो भाई ये बड़ा महत्व का प्रश्न है। कार्टून ये है कि हमने एक, एक क्रिमिनल बनाया, कैदी बनाया, कैदी को बेड़िया डाल दे हाथ पैर में।
हम्म।
अब पहले यहाँ उसका नाम रखे विष विचार, जहर विचार, विचार जहर है। आदमी में तो प्रेम हो सकता है, कभी घृणा भी हो सकती है, लेकिन विचारों में जहर अगर हो तो कंटिन्यूस जहर रहता है वो।
हम्म।
अब ये जहर विचार कौन सा? एक भाग्य नाम का जहर, भविष्य नाम का जहर, कुदरत नाम का जहर, नसीब नाम का जहर, आत्मा नाम का जहर, ईश्वर नाम का जहर, पुनर्जन्म नाम का जहर, अगले जन्म मृत्यु के बाद का जीवन है, ये भी एक जहर। ये जो अंधविश्वास अविज्ञान के जितने जहर विचार थे उसको आइडेंटिफाई किए कि गरीब आदमी है और वो सोचता है कि मेरे नसीब में मेरे जो लिखा है तो मैं इसलिए गरीब हूँ।
हम्म।
अरे भाई ये बेड़ियों से तोड़ने के लिए वो क्रिमिनल को बनाए, इसलिए वो कार्टून बनाए वो।
और आपने जो उसके बाद पूछे कि 25 दिसंबर को क्या या हम उसे क्या करते हैं, तो मनुस्मृति दहन इस समारोह के उपलक्ष्य में हमने कहा कि इस जहर विचार जितने भाग्य, नसीब, आत्मा, परमात्मा, ईश्वर, परमेश्वर, पुनर्जन्म, अगला जन्म, पिछला जन्म, ये सब जहरी विचारों से मुक्त करने के लिए क्यों ना मनुस्मृति का भी दहन दिन करेंगे हम, और इसको भी भाग्य आत्मा दहन का त्यौहार। और ये भाग्य आत्मा दहन का त्यौहार पूरे भारत में अगर मनाएँगे तो रावण दहन वाले जो है बेचारे वो भी दुखी हो जाएँगे। अरे ये तो व्यक्ति का दहन कर रहे हैं, ये रावण दहन वाले व्यक्ति का दहन कर रहे हैं, लेकिन हम तो इनके हर जहरी विचारों का दहन करने का हम एक त्यौहार हम लोगों ने गुजरात में भी और महाराष्ट्र में भी, दिल्ली में शुरू किया है, तो इसे बहुत अच्छा लोग स्वीकार कर रहे हैं।
बिल्कुल, आप एक और थ्योरी को सामने लाते हैं कि सारी दुनिया, आप बाइबल उठाइए तो उसमें लिखा गया है कि प्रभु ने दुनिया बनाई। आप कुरान उठा लीजिए, उसमें लिखा है कि अल्लाह ने दिन अलग किया, रात अलग किया, ज़मीन अलग की, पानी अलग किया। आप हिंदू धर्म को उठा लिए लीजिए तो वहाँ पे भी लिखा है कि ब्रह्मा ने सृष्टि के निर्माण की। आप इस थ्योरी के विरोध में हैं, आपकी अलग एक थ्योरी है, वो थ्योरी क्या है और आप क्यों इन थ्योरियों का विरोध करते हैं कि नहीं ये किसी ने, अगर ये सृष्टि किसी भगवान ने, किसी ईश्वर ने, किसी अल्लाह ने नहीं निर्माण की तो ये निर्माण कैसे हुई?
बहुत धन्यवाद, बहुत मुझे आनंद हो गया, बड़ा बड़ा जबरदस्त क्वेश्चन पूछे, क्योंकि जिस दिन मनुष्य नाम का एक प्राणी है जिसको हम आधुनिक भाषा में होमोसेपियन या आधुनिक मानव कहते हैं, ये पृथ्वी नाम के छोटे से कंकड़ से भी छोटे से ग्रह पर 800 करोड़ है, और 800 करोड़ में से 50% लोग ये मानते हैं कि उनके किसी भगवान ने, किसी चमत्कार ने, किसी ईश्वर, परमेश्वर, गॉड, अल्लाह ने पूरी पृथ्वी और पूरा जो आंखों से दिखता है और न दिखता है वो सब बनाया। ये बिल्कुल सरासर शत प्रतिशत झूठ है, और झूठ का प्रचार उनके हर धर्म का धर्म पुजारी करता है, हर धर्म का धर्म ग्रंथ करता है। उसमें लिखित है कि भाई अब बाइबल में लिखा है कि छह दिन में बोले पूरा बन गया, पहले दिन बना, फिर रात बना, फिर तारे बने, फिर पृथ्वी बनी, फिर आदम ईव बने, और सातवें दिन क्या तो बोले गॉड थक गए थे इसलिए रेस्ट ले गए, इसलिए संडे आ गया।
संडे।
<laughs> और आप देखते होंगे संडे के दिन सबसे ज्यादा लोग चर्च में जाते हैं, और जिस दिन गॉड क्या करते हैं, रेस्ट करते हैं, उसी दिन बोलते हैं help me गॉड, do me this, do me that, give me that, ये सब उसको प्रे करते हैं। लेकिन उस तो संडे तो रेस्ट डे है। कहने का मतलब है कि धर्म ग्रंथों ने हमारे आजू बाजू के, मेरे शरीर में हर वस्तु, ये जो हम ग्रेविटेशनल फोर्स बोलेंगे, और ये जो हवा है, हवा में 79% नाइट्रोजन है, 20% ऑक्सीजन है। ये ऑक्सीजन नाइट्रोजन कैसे बने? तो बोलते नहीं हमारे धर्म ग्रंथ में दिया है। वो एक धर्म ग्रंथ बोलेगा छह दिन में बना, दूसरा बोलेगा सात दिन में बनेगा, हमारे बोलेगा दस हजार वर्षों में बना। अरे भाई ऐसा कुछ नहीं है। मैं तो आपको छोटा सा उदाहरण गुजरात में किया मैंने, एक को कहा कि भाई आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो उसने कहा कि भाई 1987, मतलब कोई बात नहीं, मतलब पृथ्वी का date of birth of year क्या, ईयर पूछा, बोले सर मुझे मालूम, मैंने जैसा तुम्हारा जन्म हुआ उसके पहले तुम नहीं थे, वैसे पृथ्वी का जन्म हो गया उसके पहले पृथ्वी नहीं थी, और वह 4.567 बिलियन ईयर्स, गूगल में सब ढूंढ सकते हैं। यानी 450 करोड़ वर्ष पहले पृथ्वी का जन्म हो गया, इसका अर्थ है उसके पहले पृथ्वी नहीं थी, है ना। अगर और 450 करोड़ वर्ष में जब पृथ्वी बनी बनी और जो भी प्रोसेस में बनी, उसके बाद अभी पृथ्वी नाम का जो ग्रह है वो सूर्य के आजू बाजू 30 किलोमीटर पर सेकंड स्पीड में घूम रहा है, और जो सूर्य है वो पूरे गैलेक्सी में 230 किलोमीटर पर सेकंड स्पीड से चल रहा है। गूगल में देख सकते हैं। अर्थात यह है कि हम अगर ये डेटा भी गूगल में देखेंगे, भाई 450 करोड़ वर्ष पहले तो ना पृथ्वी थी, तो इसका मतलब मनुष्य नहीं था, और मनुष्य नहीं था तो धर्म नहीं था, धर्म नहीं था तो धर्म की किताबें नहीं थी, धर्म की किताबें नहीं थी, धर्म पुजारी नहीं थे। भाई ये सब धर्म पुजारी, धर्म और धर्म के भक्त जब कब आए? जब पृथ्वी बनी, तो उसके पहले तो कुछ नहीं था। तो 450 करोड़ वर्ष पहले पृथ्वी का जन्म हो गया, वैसे विश्व की भी शुरुआत हो गई। आज का विज्ञान जो कहता है वो 13.82 बिलियन ईयर्स, यानी हम ऐसा बोलेंगे 1400 करोड़ वर्ष पहले बिग बैंग थ्योरी नाम दिया। उस बिग बैंग थ्योरी का जो एक्सपांशन हो गया, स्फोट हो गया, उसमें से पूरा बदलते बदलते ये आज पृथ्वी नाम के छोटे से ग्रह पर, मैं आपको एक ऐड करूंगा कि जैसे सूर्यमंडल में मैं लोगों ज्योतिष महाराष्ट्र मिलते हैं, अब बेचारे कुंडली लेकर बैठे तो वह कुंडल में ग्रह कितने, तो बेचारे बता दे 10 ग्रह है, कोई 8 ग्रह, कोई 12 ग्रह, अपने अपने ज्योतिष वाले का धंधा पाने तो लोगों को बेवकूफ बनाने का। मैंने उनको बोलता यार एक कुंडली में 8 ग्रह अगर है तो 8 ग्रह के नाम तो फिर बताएंगे, मर्क्यूरी है, वेनस है, अर्थ है, मार्स है, जुपिटर है, सैटर्न है, यूरेनस है, नेपच्यून है। ओके, मुझे ये बताओ कि पृथ्वी के बाहर कितने ग्रह है? बोले मालूम नहीं। आप गूगल पर चले जाइए, 4500 ऐसे ग्रह आइडेंटिफाई हमारे सैटेलाइट ने जो सूर्यमंडल के बाहर है, यानी हमारा ज्ञान सूर्यमंडल के बाहर नहीं पहुंचा है। 4500 इतने एक्सोप्लैनेट कहते हैं, यानी जो 8 ग्रह सूर्यमंडल में, सूर्य नाम के तारे के आजू बाजू 8 ग्रह घूम रहे और उसमें चंद्र है वो 213, 213 कम से कम चंद्र है। अब इनके कुंडली में कितने चंद्र है? एक ही।
एक ही चंद्र है।
और ये बेचारे एक ही चंद्र पे अपना धंधा पानी चला रहे, इनको मालूम नहीं कि 215 चंद्र हमारे सूर्यमंडल में है। तो मैंने जैसे कहा कि 4500 एक्सोप्लैनेट है, सूर्य और 8 ग्रह सूर्य मालिका के ग्रह को छोड़कर बाहर भी है, यानी जो दूसरे तारों के आजू बाजू घूम रहे हैं। तो मेरा कहना यह कि इससे हमें मालूम पड़ता है कि हमारा पृथ्वी सिर्फ अकेला नहीं है, या सूर्य नाम जो दिए हमने दे वो तारा अकेला नहीं है, ऐसे तारे कई हैं। और वही अगर मिल्की वे गैलेक्सी में जाएंगे तो मुझे लगता है कि 1 ट्रिलियन एक हज़ार बिलियन यानी दस हज़ार करोड़, दस हज़ार करोड़ सूर्य से बड़े और छोटे तारे, दस हज़ार करोड़ तारे हैं। अब ऐसी अवस्था में हम बोलेंगे कि पृथ्वी को किसी चमत्कार बनाएगा, आशीर्वाद देके बनाए, ये तो अज्ञान ही है पूरा, और लोग उससे शोषण करें। जहाँ अज्ञान का तो सामने का आदमी हमारा शोषण करेगा। तो मुझे लगता है जीवन का अगर सही अर्थ अगर समझा जाए, जन्म और मृत्यु को समझना है, तो ये विज्ञान और आपने जो प्रश्न किया ये विज्ञान का और कैसे शुरुआत, ये भी अगर भारत का हर आदमी अगर ये छोटी सी बात भी समझ में आएगा तो अगर अल्बर्ट आइंस्टाइन ने 1905 है उन्नीस सौ पाँच में जो थ्योरी दी, तो हमारे महाराष्ट्र और भारत के हर घरों में शायद एक एक अल्बर्ट आइंस्टाइन बन सकता है अगर ये सोच और समझ और बोध हर घर में पहुंच जाए।
लेकिन कुछ लोगों का ये कहना है कि आप धर्म का विरोध करते हैं, आप नास्तिक है, कुछ लोग नास्तिक बोलते हैं, नास्तिक की थियरी जोड़ते हैं और ये कहते हैं भाई कि हम थके हुए होते हैं, हारे हुए होते हैं, निराश होते हैं, हम चर्च में जाते हैं, मस्जिद में जाते हैं, मंदिर में जाते हैं, विहार में जाते हैं, थोड़ी देर हम वहाँ प्रेयर करते हैं या नतमस्तक होते हैं, भगवान से कुछ मांगते हैं, तो उतने दिन देर तक हमें शांति मिलती है। तो आप उस शांति के भी विरोध में क्यों है, ऐसा भी सवाल लोग उठाते हैं।
नहीं, बिल्कुल सही बात। तो ये बड़ा अच्छा प्रश्न है। अब गुजराती में तो बहुत जोक्स है शांति पर।
हम्म हम्म।
अब भाई शांति राखो, अरे शांति क्या, जब मैंने बुलाओ, यानी इसका अर्थ है कि शांति राखो, यानी शांति का उसको बुला के लेकर, ये मैं जोक के कारण कह रहा हूँ। ये प्रश्न बरोबर है कि और बुद्ध ने इसका इलाज, माध्यम, मार्ग और दवाई दी, उसका नाम है ध्यान। जिसको जहां मिले, आप हम दोनों बात करें, इस वक्त भी हम दो मिनट के लिए आंख बंद करके ध्यान कर सकते, क्षण के लिए कर सकते, एक मिनट के लिए कर सकते, आप जितना समय चाहो उस वक्त अपने ही अंतर्मन में यात्रा कर लो, तो तुम्हारी जितने मन की शांति है जो तुम पत्थरों में ढूंढ रहे हो वो यही मिल जाएंगी। यही सबसे बड़ी बुद्ध की क्रांति है।
और एक प्रोग्राम है आपका, घर घर बुद्ध जयंती मनाओ, और देश के गुजरात से शुरुआत हुई, महाराष्ट्र की शुरुआत हुई, एक अच्छी शुरुआत हुई थी, और पूरे देश में करोड़ों लोगों के घर में बुद्ध जयंती का एक प्रायोजन आपने किया है कि इतने करोड़ घरों में बुद्ध जयंती मनाई जाए।
हम्म।
एक तरफ आप मंदिरों में जाने का विरोध करते हैं, फिर दूसरी तरफ कहते हैं कि बुद्ध जयंती मनाओ, तो ये परस्पर विरोधी नहीं लगता है? और क्यों आप बुद्ध जयंती मनाने के लिए लोगों को प्रेरित करते हैं?
अब मंदिरों में जाने के लिए तो ऐसा है कि मैं तो बोलता भाई, मैं तो मुझे बुलाते कई बार मंदिरों में बुलाते, मतलब जो भी मंदिर अगर भगवान ने खुद बनाया तो मैं आ जाऊंगा। अब बेचारा वो जो बुलाने वाला रहे तो बोलता सर मंदिर किसने बनाया? मतलब भगवान ने बनाया तो मैं आ जाता हूँ, ईश्वर ने बनाया तो मैं आ, देवी जी ने बनाया तो मैं आ जाऊंगा, अगर मस्जिद अगर अल्लाह ने बनाया तो मैं आ जाऊंगा, अगर तुमने बनाया तो मैं नहीं आऊंगा। ये मेरी फिलॉसफी है। और इसलिए जब ये मैं घर घर बुद्ध जयंती की बात कहता हूँ, मुझे ये बहुत अच्छा प्रश्न है कि गुजरात में मैंने देखा दुख ही दुख, चाहे पोस्टर में और प्रवचन में और मार्केटिंग में वो गुजरात कुछ भी बताए, मैंने जो सामान्य आदमी गरीब था, seven point one percent schedule caste है, करीबन थर्टीन परसेंट शेड्यूल ट्राइब है और ओबीसी करीबन फिफ्टी परसेंट है।
हम्म। 50% है।
इनके मन के अंदर के दुख मैं समझने का प्रयास किया। मुझे लगा मेरा भाषण प्रवचन से कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्यों ना मैं बुद्ध का एक ध्यान दे दूं और बुद्ध का एक विचार दे दूं। मैंने कहा कि मैं अगर हर घर में समझा नहीं सकता, इसलिए घर घर बुद्ध जयंती ये राजकोट गुजरात से एक अभियान शुरू किया। घर घर बुद्ध, कि बुद्ध का संबंध ना जात से ना धर्म से है, ना गोरे रंग से है, ना काले रंग से है, ना अफ्रीकन से है, ना भारत से है। ये मानवता का एक त्यौहार होना चाहिए कि बाकी जो त्यौहार भारत में होते, कई त्यौहार, वह मन को और विचारों को गुलाम बनाने के लिए होते। तो क्यों ना हम घर घर बुद्ध जयंती, क्यों घर घर बुद्ध जयंती का मतलब कि जाति रोग वाले धर्म को अभी क्यों नाम ने, क्यों जाति रोग वाले धर्म के संस्कार, संस्कृति, प्रथा, परंपरा क्यों संभालने की कोई मतलब नहीं है। तो जाति रोग वाले धर्म का हर संस्कृति को नकारने का, तो घर में बुद्ध की संस्कृति होनी चाहिए, घर में विज्ञान की संस्कृति होना चाहिए। अगर जहां बुद्ध पहुंच जाएंगे, बुद्ध के विचार पहुंचेंगे तो ध्यान पहुंचेगा, प्रमाण पहुंचेगा, प्रयोग पहुंचेगा, विज्ञान पहुंचेगा, निरीश्वरवाद पहुंचेगा, प्रेम भावना पहुंचेंगी, करुणा पहुंचेंगी, घर घर में पहुंचेंगी। और घर घर अगर बुद्ध, और इस देश में अगर घर घर बुद्ध के संस्कार संस्कृति पहुंचेंगी तो आपको पुलिस स्टेशन की आवश्यकता कम पड़ेगी। आज आप करोड़ों पुलिस स्टेशन बना, बना लो, लेकिन बच्चियों का बलात्कार रोक नहीं सकते। करोड़ों पुलिस स्टेशन बना लो, करोड़ों की आर्मी बना लो, लेकिन जब मन के अंदर, दिमाग के अंदर और घर में बुद्ध के संस्कार रहेंगे तो मेरी बेटी और कोई भी माता, कोई भी बहन सुरक्षित मिनिमम रह सकती, क्योंकि उसके मन में एक बुद्ध के संस्कार दिमाग में आएंगे। और वो दिमाग संस्कार कहाँ से शुरू होते? घर से होते। और वो माता अपने बच्चों को देती है कि भाई तुम बाहर जाओगे, हर किसी को विनम्रता, सम्मान करना है, करुणा रखने वगैरह वगैरह। तो मुझे लगता है घर के अंदर बुद्ध के संस्कार आएंगे तो उस घर में बुद्ध की भी क्रांति होगी, उस घर में विज्ञान की क्रांति होगी, उस घर में विचार की क्रांति होगी। इसलिए घर घर बुद्ध जयंती शुरू करने का कारण ये कि अब जाति रोग वाले धर्म को टाटा कहने का वक्त आ गया। अब बुद्ध धर्म का जो घर में संस्कार लाने के लिए शुरुआत करने की बड़ी अच्छी गुजरात में हमने की है। और अभी फिर से अगर जब जनगणना का वक्त आएगा तो लोग इसे कह सकते हैं कि भाई हमें जाति रोग वाले धर्म ने हमें हजारों सालों से जो भी किया, हमारा शोषण किया, उस धर्म का नाम न ले और जो मान और सम्मान, समता, बंधुत्व सिखाने वाला जो धर्म है उसी का उल्लेख करें।
बिल्कुल। दर्शकों, जो समता, स्वतंत्र, न्याय, मैत्री, करुणा सिखाता है, ऐसे ही धम्म का, ऐसे ही धर्म का अंगीकार करे, विज्ञानवाद से जुड़े। जैसे कि हमने पूरे इस चर्चा में जाना कि पृथ्वी की निर्मित कैसी हुई, क्या सही में गॉड का अस्तित्व है, सही में अल्लाह का अस्तित्व है, सही में ईश्वर का अस्तित्व है। अगर ईश्वर, ईश्वर का अस्तित्व होता तो हमने भारत में ही देखा कि मंदिरों में बलात्कार होता है और ईश्वर कुछ नहीं कर पाता। तो इस तरह बाईस प्रतिज्ञा अभियान तर्कशीलता, विज्ञानवाद सिखाता है। अरविंद जी, दर्शक आपको देख रहे हैं, उनके लिए क्या संदेश है? 22 प्रतिज्ञा अभियान की ओर से कुछ लोग इस विचारधारा की तरफ, जिसको नास्तिकता की विचारधारा कहते हैं, उस तरफ आना चाहते हैं, उनके लिए आप क्या संदेश देंगे?
तो मैं आपको सभी दर्शकों में इस वक्त जय भीम, नमो बुद्धाय, जय विज्ञान, जय विज्ञान, जय विज्ञान। और 22 प्रतिज्ञा अभियान विज्ञान और सत्य का दर्शन देने का अभियान, 22 प्रतिज्ञा अभियान विज्ञान और सत्य का दर्शन देने का अभियान। बस आप एक संकल्प कर लीजिए या सोच लीजिए कि आपके घर में विज्ञान के संस्कार होने चाहिए। और विज्ञान के संस्कार होने के लिए, क्योंकि इस देश में अल्बर्ट आइंस्टाइन चाहिए और इस देश में ही चाहिए, हर डिस्ट्रिक्ट में चाहिए। और जब विज्ञान आता है तो हमारे दुख कम होते हैं। तो 22 प्रतिज्ञा अभियान की ओर से मैं आवाज़ चैनल का मैं आभार व्यक्त करता हूँ, इन्होंने इतना अच्छा मौका मिला। पूरी टीम का मैं तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूँ, आनंद व्यक्त करता हूँ कि इस देश में अभी विज्ञान क्रांति बची हुई है। और मंदिर मस्जिद चर्च में जो है वो तो असत्य है, लेकिन जो विज्ञान की क्रांति है वो सत्य है। और जब विज्ञान की क्रांति होगी तो भारत भी इस देश देश में सुपर पावर पूरे वर्ल्ड में बनेगा। और ये जाति रोग वाला जो धर्म है ना, जाति रोग वाली संस्कृति है, जाति रोग वाली संस्कार है, जाति रोग वाले परंपरा है, तो ये जाति रोग वाले का खत्म कब करेंगे? तो मुझे लगता है 22 प्रतिज्ञा अभियान विज्ञान को और सत्य का दर्शन देने का अभियान, इससे आप जुड़े। निरीश्वरवाद, नास्तिकता, एथेइज्म, ये क्रांति इस देश में शुरू करने के, जो जो डरते नहीं है ना जन्म से और मृत्यु से डरते नहीं है, वो साथी मेरे साथ आवाज चैनल के साथ जुड़े जुड़ जाए और इस देश में विज्ञान और सत्य, निरीश्वरवाद, संविधान की क्रांति मिलकर करेंगे। धन्यवाद।
तो इस तरह से आपके हाथ में मोबाइल है, सामने टीवी है, वो भी विज्ञान से चलता है। आपके घर में जो पंखा है वो भी विज्ञान से चलता है। आप गाड़ी चलाते हैं वो भी विज्ञान से, वहाँ कोई गॉड नहीं आता, कोई ईश्वर नहीं आता, इसलिए विज्ञान पर भरोसा रखिए। आपको अगर कोई प्रश्न है इस बारे में तो नीचे आपको एक नीचे ईमेल आईडी दिया गया है, आप अरविंद जी सोनटक्के इनसे डायरेक्ट इस ईमेल पर प्रश्न पूछ सकते हैं। ईमेल आपके सामने है, आप ईमेल पर अपने विचार भी दे सकते हैं और प्रश्न भी पूछ सकते हैं। अरविंद जी, आपने वक्त निकाला, दर्शकों को इतना अच्छा मार्गदर्शन किया। AWAAZ INDIA TV की ओर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।